Hello everyone, welcome back again. तो आप लोग का इन्फॉर्मेशन के लिए बता दें कि झारखंड स्टेट का जो है आपका सेकेंड राउंड का अलॉटमेंट लिस्ट जो है वो रिलीज़ कर दिया गया है। तो इस वीडियो में हम लोग पर्टिकुलरली झारखंड स्टेट के State quota 85% का M B, government MBBS seats के लिए राउंड टू में क्या कट ऑफ रहा, डिफरेंट कैटेगरीज के लिए college wise देखेंगे कि RIMS रांची का क्या कट ऑफ रहा है इस बार का, आपका वही MGM JAMSHEDPUR का क्या रहा, SNMCH DHANBAD का क्या कट ऑफ रहा, college wise Cutoff देखेंगे, ठीक है। तो वीडियो को यहाँ पे शुरू करते हैं जल्दी से। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, हाँ, और एक बात, जिस भी कैटेगरी यहाँ पे जैसे ये अलॉटेड कैटेगरी दिया हुआ है, यहाँ पे ऑल इंडिया रैंक है, नीट में उनका क्या रैंक था, यहाँ पे नीट का स्कोर है, और ये स्टेट सीएमएल रैंक है, मतलब स्टेट का, स्टेट में उनका क्या रैंक था, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि और जो, जो भी कैटेगरी यहाँ पे नहीं दिया गया है उसका मतलब उस कैटेगरी का सेकेंड राउंड में सीट नहीं बचा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो है RIMS रांची का कट ऑफ है राउंड टू का State quota सीट्स के लिए, ठीक है, आपका इस साल 2023 में। तो आप देख सकते हो कि जनरल जो जनरल कैटेगरी को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है वो आपका 637 मार्क्स पे मिला है, जिनका रैंक था आपका 11,034, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि बी सी टू कैटेगरी को आपका लास्ट अलॉटमेंट 629 मार्क्स पे हुआ है और जिनका ऑल इंडिया रैंक क्या था फोर्टीन, 14,316, ठीक है। और देख सकते हो कि S C category, S T, S T category को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है वो 466 मार्क्स पे हुआ है RIMS रांची में, और उनका स्कोर था one lakh forty four thousand nine zero nine marks, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हो कि U R P H category को आपका लास्ट अलॉटमेंट हुआ है five lakh fifteen thousand seven hundred ninety eight पे, जिनका स्कोर 262 था, ठीक है। और प्रिमिटिव ट्राइब कैटेगरी को आपका लास्ट अलॉटमेंट five lakh seventeen thousand eight sixty two पे हुआ है, जिनका स्कोर 262 था। तो ये रह गया आपका RIMS रांची का कट ऑफ। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो फॉर your future reference, ठीक है, ले लो स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो। अब चलते हैं, अब हम लोग दूसरा MGM JAMSHEDPUR का कट ऑफ देख लेते हैं। तो ये MGM JAMSHEDPUR का उसी तरह पहले ही बता दे रहे हैं, ये अलॉटेड कैटेगरी है आपका, ये नी, और नीट का ऑल इंडिया रैंक है, ये आपका नीट का स्कोर है, ये स्टेट का सीएमएल रैंक है, ठीक है। और जो, जो भी कैटेगरी यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है उसका मतलब उ-, उस कॉलेज में उस कैटेगरी का सीट बचा नहीं था, ठीक है। तो ये MGM JAMSHEDPUR का कट ऑफ है State quota 2nd round 2023 का, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जो यू आर कैटेगरी को है लास्ट अलॉटमेंट जो हुआ है आपका 15,518 मार्क्स पे, जिनका नीट स्कोर क्या था लास्ट 626 मार्क्स, ठीक है। बी सी टू कैटेगरी को लास्ट अलॉटमेंट हुआ है MGM JAMSHEDPUR में 622 मार्क्स का, और जो उनका रैंक था वो था आपका 17,158। बी सी वन कैटेगरी को भी देख सकते हो 621 मार्क्स पे हुआ है MGM JAMSHEDPUR, जिनका स्कोर था 17,647, ठीक है। और एस टी कैटेगरी को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है आपका वो two lakh forty seven thousand पे हुआ है, जिनका स्कोर था 389 पे, ठीक है। You are डिफ कैटेगरी को लो six lakh fifty three thousand पे मिल गया, टू एटीन मार्क्स था उनका। और यू आर ब्लाइंड कैटेगरी को eight lakh forty five thousand पे हुआ है ऑल इंडिया रैंक, और जिनका स्कोर था आपका 169, यहाँ पे देख सकते हो। तो इसी के साथ ये MGM JAMSHEDPUR का कट ऑफ हो गया। चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो फॉर your future reference, ठीक है। तो आप यहाँ पे अब देख सकते हो दो, दो, नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज जो है S N M C H में धनबाद, जिनका पूरे Shaheed Nirmal Mahato medical college and hospital Dhanbad या P M C H Pataliputra medical college and Dhanbad भी बोलते हैं। State quota cut off second round का है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो ये अलॉटेड कैटेगरी दिया गया है, यहाँ पे ऑल इंडिया रैंक है, मतलब नीट में उनका क्या रैंक था, ये आपका नीट का स्कोर है, ये स्टेट का सी एम एल रैंक है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो अनरिजर्व कैटेगरी मतलब जनरल कैटेगरी को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है S N M C S Dhanbad में वो सिक्स एटीन मार्क्स पे हुआ है, ठीक है। उसी तरह जो ऑल इंडिया रैंक उनका क्या था नाइनटीन थाउजेंड टू सेवनटीन पे। बी सी वन कैटेगरी को लास्ट अलॉटमेंट हुआ है आपका सिक्स सेवनटीन मार्क्स पे और उनका रैंक था नाइनटीन एट जीरो एट, ठीक है। बी सी टू कैटेगरी को लास्ट अलॉटमेंट सिक्स फिफ्टी छः सौ पंद्रह नंबर पे हुआ है, जिनका एक ऑल इंडिया रैंक था ट्वेंटी लाख नहीं नहीं सॉरी बीस twenty thousand five hundred sixty five, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है वो फाइव नाइन्टी सिक्स मार्क्स पे हुआ है और उनका इसको जो रैंक था वो thirty one thousand five hundred fifty two था, ठीक है। E W S blind category को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है टू थर्टी वन मार्क्स पे हुआ है, जिनका रैंक था सिक्स लाख टेन थाउजेंड, ठीक है। और you are डिफ कैटेगरी को जो है वन नाइन्टी सिक्स स्कोर पे ही कॉलेज मिल गया है आपका S N M C S Dhanbad और उनका रैंक क्या था seven lakh thirty three thousand. B C one P H category को वन एटी टू मार्क्स पे मिला है, जिनका रैंक था आपका seven lakh eighty six thousand fifty eight पे, ठीक है। तो ये हो गया, इसी के साथ ये S N M C S Dhanbad का सेकंड राउंड का कट ऑफ हो गया। आप चाहो तो इसको स्क्रीनशॉट ले लो फॉर your future reference. अब नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज देख लेते हैं। ये है आपका Sheikh Bhikhari medical college and hospital Hazaribagh, S B M C S Hazaribagh, state quota cut off है सेकंड राउंड के लिए ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री इस साल का, ठीक है, एम बी बी एस सीट्स के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि जो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो है आपका सिक्स ट्वेल्व मार्क्स पे ही कॉलेज मिल गया था आपको S B M C S Hazaribagh, जिनका स्कोर था मतलब रैंक था closing rank last rank twenty two thousand twenty six पे, ठीक है। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को लास्ट अलॉटमेंट हुआ है फाइव नाइन्टी मार्क्स पे और जिनका रैंक था thirty five thousand two hundred forty, ठीक है। और यहाँ से ई डब्ल्यू एस डीफ कैटेगरी को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है वो फोर एटी टू मार्क्स पे हुआ है, जिनका रैंक था one lakh twenty seven thousand one seventy six in S B M C S Hazaribagh. तो इसी के साथ S B M C S Hazaribagh का कट ऑफ यहाँ पे खत्म होता है। तो आप लोग एक बार स्क्रीनशॉट ले लो अगर चाहते हो तो फॉर फ्यूचर रेफरेंस, ठीक है। अब नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज को देख लेते हैं। तो ये है आपका Phulo Jhano medical college and hospital Dumka, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये अलॉटेड कैटेगरी है, ऑल इंडिया रैंक है, नीट का स्कोर है या स्टेट सी एम एल रैंक है, ठीक है। तो यहाँ पे यूआर कैटेगरी को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है सिक्स टेन मार्क्स पे हुआ है, जिसका ऑल इंडिया रैंक क्या था twenty three thousand six fifty six पे, ठीक है। बी सी वन कैटेगरी को सिक्स जीरो फाइव मार्क्स पे मिला है एंड जो उनका ऑल इंडिया रैंक था twenty six thousand one fifty nine पे। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है आपका Phulo Jhano medical college second round का कट ऑफ जो है वो फाइव एट्टी वन गया है और जो उनका स्कोर था forty one thousand two sixty eight पे, ठीक है। एस टी कैटेगरी को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है थ्री थर्टी नाइन मार्क्स पे हुआ है, ठीक है, और जो उनका रैंक था all India three thirty three lakh thirty five thousand four fifty six पे, ठीक है। तो इसी के साथ ये फूलो झानो मेडिकल कॉलेज का भी आपका कट ऑफ खत्म होता है, ठीक है, सेकंड राउंड का कट ऑफ है ये। तो आप चाहो तो फ्यूचर रेफरेंस के लिए इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ले लो अगर लेना चाहते हो तो। तो अब नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज का देख लेते हैं। तो ये रहा आपका वे, वेट एक मिनट वेट कीजिएगा।
हाँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये Medini Rai medical college and hospital Palamu का पलामू, पलामू मेडिकल कॉलेज पहले बोलते हैं, State quota 2nd round का Cutoff है फॉर MBBS सीट्स, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये अलॉटेड कैटेगरी दिया गया, ये ऑल इंडिया रैंक है, ये नीट का स्कोर है, ये स्टेट CML रैंक है, ठीक है। तो यूआर कैटेगरी को जो आपका लास्ट अलॉटमेंट हुआ है आपका Medini Rai medical college Palamu medical college में 609 मार्क्स पे हुआ है, जिनका रैंक था 24,201 पे, ठीक है। वही EWS कैटेगरी को जो लास्ट अलॉटमेंट हुआ है 580 मार्क्स पे, 580 मार्क्स था उनका और फोर्टी वन एट एट्टी, अ, था उनका all India rank. SC category को लास्ट अलॉटमेंट 459 पे हुआ, जिनका एक ऑल इंडिया रैंक था, closing rank जो था one lakh fifty two thousand three eighty eighty six पे, ठीक है। एसटी कैटेगरी का लास्ट अलॉटमेंट 339 मार्क्स पे हुआ है और उनका ऑल इंडिया रैंक क्या था 3,35,219। एससी पीएच कैटेगरी का जो था, मतलब पीएच मतलब फिजिकल हैंडीकैप कैटेगरी जो होता है, ठीक है, दिव्यांग कैटेगरी जिसको आप लोग बोलते हैं, तो ये नीट का स्कोर जो था 126 स्कोर पे और जो उनका ऑल इंडिया रैंक था ten lakh eighty, eighty thousand eight hundred thirty two. तो इसी के साथ ये मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज का भी Cutoff हो जाता है, चाहो तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो फॉर फ्यूचर रेफरेंस। और लास्ट में ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ये ओवरऑल Cutoff दिया गया, ठीक है, सब कॉलेज का मिला के, सबका मिला के कि ओवरऑल किस रैंक पे लास्ट एडमिशन हुआ है। तो आप लोग चाहो तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। यहाँ पे कैटेगरी दिया गया, ये ऑल इंडिया रैंक है, ये नीट का स्कोर, स्टेट CML रैंक है, कौन सा कॉलेज मिला है, ठीक है। तो ये category wise है, तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं करते हैं। तो आप लोग को और कोई कि, किसी स्टेट का कोई Cutoff चाहिए होगा तो उसके लिए कमेंट कर सकते हो, हमको टाइम मिलेगा तो उस पर भी एक वीडियो बना देंगे। Till then see you in the next video, thank you, have a nice day.